हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के लिए baby jhabla बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले झबला बनाऊंगी। झबला बनाने के लिए मैंने कपड़ा लिया है। कपड़े को मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड में कट कर लिया है। इसकी लंबाई चौड़ाई मैंने नाप करके कट कर ली है। तो सबसे पहले आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई नाप करके दिखा देती हूँ। लंबाई इसकी है चौदह इंच, चौड़ाई इसकी है बारह इंच। तो ये झबले की लंबाई चौड़ाई है और मैंने इसके कपड़े को डबल लिया है और इसको एक बार और हमें फोल्ड कर लेना है। तो ये फोर फोल्ड में हो जाएगा। और फिर यहाँ से हमें गले और कंधे का निशान लगाना होगा। तो ये आगे जो मैंने खुला हुआ पार्ट रखा है वो हमें आगे रखना है और जो बंद पार्ट है वो हमारा पीछे का रहेगा। अब यहाँ से गले का निशान लगाएंगे दो इंच पर और कंधे का निशान लगाएंगे ढाई इंच पर। तो ये गले और कंधे का टोटल मिला करके मैंने साढ़े चार इंच पर निशान लगा दिया है। अब यहाँ से हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है। थोड़ा सा कंधा हमें तिरछा करना होगा तो इसलिए मैंने साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाया है। यहाँ से मैंने गोलाई दे दी है आर्मोल में, तो ये हमारा आर्मोल का निशान हो गया। और यहाँ से तीन इंच की गहराई में हमें गले के लिए निशान लगाना होगा। तो इस तरीके से गले का निशान मैंने लगाया है, इसमें भी हमें गोलाई देनी होगी। तो ये हमारा गला और आर्मोल का निशान कंप्लीट हो गया है। सबसे पहले हम आर्मोल की कटिंग करेंगे। आर्मोल की कटिंग मैंने कर ली है। अब हमें कंधे की कटिंग करना होगा, बिल्कुल थोड़ा सा। तो इसकी भी मैंने थोड़ी सी कटिंग कर ली और पीछे वाले गले की कटिंग पहले हमें करनी है, जो कि हम एक इंच की गहराई में करेंगे। तो अब ये पीछे वाले पार्ट को हम साइड में करेंगे, यानी कि उसको हटा करके ये ऊपर वाले पार्ट में हम आगे की कटिंग करेंगे, जो मैंने तीन इंच में निशान लगाया है। तो ये हमारे आगे के गले की कटिंग हो गई है। अब हमें आगे नीचे की साइड और गले के पास हर जगह से गोलाई वाला निशान लगा, गोलाई की कटिंग करनी होगी, जो कि हमें पाइपिंग लगा करके इसको बनाना है। तो अब यहाँ पर हम निशान लगाएंगे, गले के पास पहले निशान लगाएंगे आधा इंच पर। जो कोना है उसको हम आधा इंच पर इस तरह से निशान लगा देंगे और थोड़ा सा हम हल्की सी गोलाई दोनों साइड से देंगे, गले के पास और नीचे से भी। तो इस तरीके से मैंने बिल्कुल आधे इंच पर निशान लगाया है। और यहाँ नीचे की साइड हम एक इंच पर निशान लगाएंगे, सेम उसी तरीके से निशान लगाएंगे, लेकिन ये एक इंच पर लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए मैंने एक इंच पर निशान लगा दिया है, इसको भी हम गोलाई की तरह निशान लगा देंगे। अब इसकी हमें कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे, गले के पास से भी कटिंग कर लेंगे।
तो ये हो गई हमारे झबले की टोटल कटिंग। इसको हम खोल लेंगे इस तरीके से यहाँ से। तो ये हमारे झबले की फाइनल कटिंग है। देखिए झबले के साइड में कोई भी कटिंग नहीं है, तो ये सिलाई में भी और कटिंग में भी दोनों में भी इजी रहता है। बस ये चारों तरफ से हमें पाइपिंग लगा के सिलाई करना होगा और ये हमारा झबला तैयार हो जाएगा। और आर्म होल में आप चाहें तो पाइपिंग भी लगा सकती हैं, लेकिन इसमें हमें स्लीव के साथ बनाना है, तो इसके लिए हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फ़िलहाल इसको हम साइड में रखेंगे, पहले हम स्लीव की कटिंग कर लेंगे। स्लीव की कटिंग के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है और ये कपड़ा भी हमारा फोर फोल्ड में है। इस तरीके से इसको फोर फोल्ड में कर लेंगे, फिर हम इस पर निशान लगाएंगे। पहले हम इसकी लंबाई चौड़ाई नापेंगे। तो इसकी लंबाई देख सकती हैं कि मैंने नौ इंच इसकी लंबाई ली है और चौड़ाई इसकी है छः इंच। अब यहाँ से दो इंच पर हम निशान लगाएंगे और इसको इस तरीके से हम स्लीव की शेप में निशान लगा देंगे, जैसे आर्मोल के पास की कटिंग की जाती है। यहाँ से हम इसकी मोहरी पर चार इंच का निशान लगाएंगे और इस निशान को यहाँ तक हम लाके मिला देंगे। अब यहाँ से हम स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो ये हो गई हमारे स्लीव की कटिंग। हमारे झबले की टोटल कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम स्लीव को इस तरीके से रखेंगे अलग-अलग, दोनों स्लीव को हम अलग-अलग कर लेंगे। और आप चाहें तो इसकी सिलाई के लिए किनारी फोल्ड भी कर सकते हैं, चाहे तो पाइपिंग भी लगा सकते हैं। मैंने इस तरीके से पाइपिंग बना ली है, इसी पाइपिंग को लगा करके हमें सिलाई करनी है। तो यहाँ पर हम पाइपिंग लगाएंगे, फिर इसमें भी लगाएंगे और इसको फोल्ड करके पाइपिंग की शेप में सिलाई लगा लेंगे। दोनों स्लीव में पाइपिंग की शेप में सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद स्लीव को यहाँ से फोल्ड करेंगे, यहाँ से हम सिलाई लगा करके बंद कर देंगे। दूसरी स्लीव को भी सेम तरीके से सिलाई लगा के बंद कर देंगे और पाइपिंग लगा लेंगे। तो इस स्लीव को हम साइड में रखेंगे और फिर हम जबले को वापस उठाएंगे और इस कपड़े को हम इसका सीधा पार्ट अंदर कर देंगे और उल्टी साइड हम ऊपर कर लेंगे। इस तरीके से हम रख लेंगे इसको और इस तरीके से रखने के बाद फिर हम कंधे की सिलाई लगा लेंगे। दोनों कंधे की हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए कंधे की सिलाई मैंने लगा ली है और इसको मैंने सीधी साइड फोल्ड करके रख दिया है और मैंने स्लीव की भी सिलाई लगा ली है। ये है हमारी स्लीव, किनारे की साइड पाइपिंग लगा ली है, देख सकती हैं, और साइड से मैंने सिलाई करके बंद कर दिया है इसको। तो इस तरीके से हमारी दोनों स्लीव रेडी हो चुकी है। अब हमें झबले में इसको ज्वाइंट करना होगा। तो सबसे पहले हम इस तरीके से रख लेंगे ताकि किसी को समझ ना आए, तो ये समझने में बहुत इजी रहेगा। यानी कि झबला भी सीधा है, स्लीव भी हमारी सीधी है, तो इस तरीके से हम रख लेंगे। रखने के बाद फिर हम यहाँ से सेंटर लेंगे और स्लीव की सिलाई को पकड़ेंगे और यहाँ से हम दोनों को एक साथ पकड़ लेंगे और फिर इस तरीके से हम इसे सेट कर लेंगे अच्छे से।
और फिर हम इसे पूरी गोलाई में हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद फिर हमारी स्लीव बिल्कुल सही सिलाई होके आ जाएगी। नहीं तो अक्सर क्या होता है कि ध्यान ना देने की वजह से हमारी स्लीव उल्टी हो जाती है। तो दोनों स्लीव को हम सेम तरीके से सिलाई कर लेंगे। अब देखिए कंधे की सिलाई के बाद हमारा ये पूरा एक साथ जॉइंट हो गया है, तो इसमें कहीं भी कटिंग नहीं है, कहीं भी खुला हुआ पार्ट नहीं है। तो अब हम पाइपिंग लगाएंगे इसमें। तो इस तरीके से हम पाइपिंग को घुमाते हुए लगा करके इसकी सिलाई को करेंगे फिनिश। आप देख सकती हैं कि जिस तरीके से मैंने पाइपिंग को रखा हुआ है इसी तरीके से हम इस पाइपिंग को लगा लेंगे। ये पूरा खुला हुआ पार्ट है तो इसी तरीके से हम उल्टी साइड से पाइपिंग लगाएंगे और पूरी सिलाई इसकी कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा झबला बन करके रेडी हो गया है। पाइपिंग हमारी लग चुकी है, स्लीव भी जॉइंट हो चुकी है। हमारी स्लीव को आप देख सकती हैं कि मैंने दो सिलाई से एक बार कपड़े को फोल्ड करके सिलाई कर लिया है। अगर आपके पास इंटरलॉक की मशीन हो तो आप इंटरलॉक कर सकती हैं। अब बाकी इसमें बाकी है तो बस बटन लगाना बाकी है। वो बटन हम बाद में लगाएंगे, पहले हम नैपी बना लेंगे। तो इसको हम फ़िलहाल साइड में रखेंगे। नैपी बनाने के लिए मैंने कपड़ा ले लिया है। इस कपड़े को हमें स्क्वायर में लेना है, चारों साइड इसकी बराबर रखनी है। चाहे आप कोई भी साइज़ लें, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, जितनी भी आपको साइज़ लेनी हो, लेकिन लंबाई चौड़ाई इसकी सेम रखनी होगी। तो ये है सत्रह इंच की लंबाई चौड़ाई, चारों तरफ से सेम लंबाई चौड़ाई मैंने ली है। आप इसमें एक दो इंच इधर उधर कर सकती हैं बेबी के हिसाब से। तो मैंने सत्रह इंच लंबाई ली है। अब हमें इसकी सिलाई शुरू करनी है। सिलाई करने के पहले हमें इस तरीके से एक पट्टी की सिलाई करनी होगी, जो कि मैंने दो इंच की चौड़ाई में इसको लिया था। दोनों तरफ से फोल्ड करके सिलाई कर ली है और लंबाई इसकी चार इंच ली है। अब इस पट्टी को सिलाई करने के बाद फिर हमें यहाँ पर इसको रखना होगा और फिर इस वाले कोने को पकड़ के यहाँ पर ले आ करके हम सेट कर देंगे। इस तरह से रखने के बाद फिर हमें सिलाई लगाना है। सिलाई यहाँ से हम लगाएंगे, यहाँ पर सिलाई मजबूत करेंगे, फिर यहाँ तक सिलाई लगा करके थोड़ा सा खुला हुआ पार्ट छोड़ना है, फिर हमें सिलाई लगा लेना है पूरे में। खुला हुआ पार्ट इसलिए छोड़ना है कि हमें पलटने में इजी रहे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली है, ये हमारा खुला हुआ पार्ट है। अब हम इसको सीधी साइड पलट लेंगे। तो यहाँ से हम इसको सीधा पलट देंगे। इसको हम इस तरीके से सेट कर लेंगे। तो ये देख सकती हैं आप, कोई भी इस तरीके के सामान से इसके हम कोने को फिनिश कर लेंगे। तो ये हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब हमें क्या करना है कि ये जो मैंने खुला हुआ पार्ट छोड़ा था इसको हमें इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा करके बंद कर लेना है। और ये पट्टी जो है इसको हमें यहाँ से फोल्ड करके इस तरीके से इस पर हमें सिलाई लगा लेनी है। और फिर हमें इस दोनों को इस तरीके से पकड़ करके इसका जो सेंटर है यहाँ पर हम निशान लगाएंगे बिल्कुल सेंटर में।
यहाँ पर। और यहाँ पर हम तीन से चार चुनट लगाएंगे, छोटा-छोटा चुनट। ये चुनट लगाना बहुत ज़रूरी है बेबी की कमर के फिटिंग के लिए, नहीं तो ये बार-बार नीचे सरकता रहता है। तो देखिए हमने इसकी सिलाई कंप्लीट कर ली है। साइड से मैंने बंद कर दिया, पट्टी की सिलाई कर ली और चुनट भी बना लिया है। तो ये नैपी हमारी बनके तैयार है। तो इस तरीके से बेबी को लेटा करके यहाँ से इस तरीके से पहना करके इसको बांध लेना होगा। तो देख सकती हैं कि ये बिल्कुल रेडी है पहनाने के लिए। तो हमारा jhabla नैपी सब बन के तैयार है। अब देख सकती हैं कि मैंने इसमें बटन भी लगा ली है, सारी चीज़ें मैंने कंप्लीट कर ली हैं। तो हमारा baby jhabla बन करके पूरी तरीके से कंप्लीट है। इस तरीके के प्यारे प्यारे झबले की वीडियो हमारे चैनल पे बहुत सारी हैं, आप जाके उसको देख सकती हैं और इस तरीके के झबले बना सकती हैं। उम्मीद है कि यह झबले की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो LIKE करें, SHARE करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर ज़रूर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।